जब तुम मेरे साथ रहती हो तो अक्सर मुझे से बहुत सी बाते पूछा करती हो और मैं उनका जबाब देने की कोशिस करता हूँ लेकिन अब जब तुम मसूरी में हो और मैं इलाहवाद में हम दोनों उस तरह बात चीत नहीं कर सकते इसलिए मैंने इरादा किया है कि कभी कभी तुम्हें इस दुनिया की और उन छोटे बड़े देशों की जो इस दुनिया में हैं छोटी छोटी कथाएं लिखा करूं तुमने हिंदुस्तान और इंगलेंड का कुछ हाल इतिहास में पढ़ा है लेकिन इंगलेंड केवल एक छोटा सा टापू है और हिंदुस्तान जो एक बहुत बड़ा देश है फिर भी दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा है अगर तुम्हें इस दुनिया का कुछ हाल जानने का सौक है तो तुम्हें सब देशों का और उन सब जातियों का जो इसमें बसी हुई है ध्यान रखना पड़ेगा केवल उस एक छोटे से देश का नहीं जिसमें तुम पैदा हुई हो मुझे मालूम है कि इन छोटे छोटे खतों में बहुत थोड़ी सी बाते ही बतला सकता हूं लेकिन मुझे आसा है कि इन थोड़ी सी बातों को भी तुम सौक्षे पढ़ोगी और समझोगी कि दुनिया एक है और दूसरे लोग जिसमें आवाद हैं हमारे भाई बहन हैं जब तुम बड़ी हो जाओगी तो तुम दुनिया और उसके आदमियों का हाल मोटी मोटी किताबों में पढ़ोगी उसमें तुम्हें जितना आनंद मिलेगा उतना किसी कहानी या उपन्यास में भी ना मिला होगा यह तो तुम जानती ही हो कि यह धर्ती लाखो करोडों वर्ष पुरानी हैं और बहुत दिनों तक इसमें कोई आदमी न था आदमीों से पहले सिर्फ जानवर थे और जानवरों से पहले एक ऐसा समय था जब इस धर्ती पर कोई जानदार चीज ना थी आज जब यह दुनिया हर तरह की जानवरों आदमीों से भरी हुई है उस जमाने का ख्याल करना भी मुश्किल है जब यहां कुछ ना था लेकिन विज्ञान जानने वालों और विध्यानों ने जिनों ने इस विशे को खूप सूच और पढ़ा है लिखा है एक समय ऐसा था जब यह धर्ती वेहत गरम थी और इस पर कोई जानदार चीज नहीं रह सकती थी और अगर हम उनकी किताबे पढ़ें और पहाडों और जानवरों की पुरानी हड्डियों को गौर से देखें तो हमें खुद मालूम होगा कि ऐसा समय जरूर रहा होगा तुम इतिहास की किताबों में ही पढ़ सकती हो लेकिन पुराने जमाने में तो आदमी पैदा ही नहुआ था किताबे कौन लिखता तब हमें उस जमाने की बाते कैसे मालूम हो यह तो नहीं हो सकता कि हम बैठे बैठे हर बात सोच निकालें एक बड़े मजे की बात होती क्योंकि हम जो चीज चाहते सोच लेते और सुन्दर परियों की कहानिया गढ़ लेते लेकिन जो कहानी किसी बात को देखे विना ही गढ़ ली जाए वे ठीक कैसे हो सकती है लेकिन खुसी की बात है कि उस पुराने जमाने की लिखी हुई कितावें ना होने पर भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हमें उतनी ही बाते मालूम होती हैं जितनी किसी किताब से होती ये पहाड समुद्र शितारे नभिया जंगल जानवरों की पुरानी हड्डियां और इसी तरह की और भी कितनी ही चीज़ें हैं जिनसे हमें दुनिया का पुराना हाल मालूम हो सकता है मगर हाल जानने का सली तरीका यह नहीं है कि हम केवल दूसरों की लिखी हुई किताबे पढ़ लें बलकि खुद संसार रूपी पुस्तक को पढ़ें मुझे आसा है कि पत्थरों और पहाडों को पढ़कर तुम थोड़े ही दिनों में उनका हाल जानना सीख जाओगी सोचो कितनी मजे की बात है एक छोटा सा रोड़ा जिसे तुम सडक पर या पहाड के नीचे पढ़ा हुआ देखती हो सायद शंशार की पुस्तक का छोटा सा प्रिश्ट हो सायद उससे तुम्हें कोई नई बात मालूम हो जाए सर्थ यही है कि तुम्हें उसे पढ़ना आता हो कोई जवान उर्दो हिंदी या अंग्रेजी सीखने के लिए तुम्हें उसकी अक्षर शीखने होते हैं इसी तरह पहले तुम्हें प्रकृतिक अक्षर पढ़ने पढ़ेंगी तब ही तुम उसकी कहानी उसके पत्थरों और चटानों की किताबों से पढ़ सकोगी सायद अब भी तुम उसे थोड़ा थोड़ा पढ़ना जानती हो जब तुम कोई छोटा सा गोल चमकीला रोडा देखती हो तो क्या वह तुम्हें कुछ नहीं बतलाता यह कैसे गोल, चिकना और चमकीला हो गया और उसके खुरदुरे किनारे या कोने क्या हुए अगर तुम किसी बड़ी चटान को तोड़ कर टुकडे टुकडे कर डालो तो हर एक टुकडा खुरदरा और नोकीला होगा यह गोल, चिकने रोड़े की तरह विल्कुल नहीं होगा फिर यह रोड़ा कैसे इतना चमकीला, चिकना और गोल हो गया अगर तुम्हारी आँके देखें और कान सुनें तो तुम उसी के मुह से उसकी कहानी सुन सकती हो वे तुम से कहेगा कि एक समय जिसे सायद बहुत दिन गुजरे हो वे भी एक चटान का टुकडा था ठेक उसी टुकडे की तरह उसमें किनारे और कोने थे जिसे तुम बड़ी चटान से तोड़ती हो शायद वे किसी पहाड़ के दामन में पढ़ा रहा ता पानी आया और उसे भाकर छोटी घाटी तक ले गया वहाँ से एक पहाड़ी नाले ने ढगेल कर उसे एक छोटे से दरिया में पहुचा दिया इस छोटे से दरिया से वे बड़े दरिया में पहुचा इस बीच वे दरिया के पेंदे में लगता रहा उसके किनारे घिस गए और चिकना और चमक्जदार हो गया इस तरह वेक अंकडवना जो तुम्हारे सामने है किसी वज़य से दरिया उसे छोड़ गया और नेक्स पेच पे तुम उसे पा गई अगर दरिया उसे और आगे ले जाता तो वे छोटा होते होते अंद में बालू का एक जर्रा हो जाता और समुद्र के किनारे अपने भाईयों से जा मिलता जहां एक सुन्दर बालू का किनारा बन जाता जिस पर छोटे छोटे बच्चे खेलते और बालू के घरोंदे बनाते अगर एक छोटा सा रोडा, तुम्हें इतनी बाते बता सकता है, तो पहाडों और दूसरी चीजों से, जो हमारी चारों तरफ हैं, हमें और कितनी बाते मालूम हो सकती हैं, तो इसके रचाईता, जवाहलाल नहरू, लेखा के बारे में कुछ इंफोर्मेशन, जवाहलाल था, ये चाचा नहरू के नाम से जाने जाते दे, इनकी बेटी इंद्रा, जब तर्ष वर्ष की थी, नहरू जी ने उन्हें अनेक चिट्टियां लिखी, इनमें बताया कि प्रतवी की शुरुवात कैसे हुई, और मनुस ने अपने आपको कैसे धीरे-धीरे समझा पहचान ये चिट्टियां बच्चों में अपने आसपास की दुनिया के बारे में सोचने, समझने और जानने की उद्सुकता पैदा करती हैं, नहरू जी को अपने देश के बारे में बोलने, बताने में विशेशानंद आता था, ये सबी चिट्टियां पिता के पत्र-पुत्री के नाम पुस्तक में शंकलित है, सुनसार पुस्तक है, इसे पुस्तक से साभार लिया गया है, खास बात यह है कि ये पत्र नहरुजी ने अंग्रेजी में लिखे थे और इनका हिंदी मिनवाद हिंदी के मशुहूर उपन्यासकार मुंसी प्रेम चंद्र ने किया, सेंप भ्रेमी मुढ़ जया है कि अंग्यू औरुल को करे कि अधनार मुढ़ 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 खार इसे। प्रेमी मुढ़ मुढ़ मुआ़ ऑनारी मुणत्यों की ऑफूस्तक मुणाओ चैप्ओ अँपत्स